इस एक लेक्चर के अंदर आपको feature encoding का बताने लगा हूँ कि feature encoding क्यों ज़रूरी होती है और feature encoding data science में एक डेटा Preprocessing का इम्पोर्टेंट स्टेप क्यों होता है। ज़ाहिर बात है आपने डेटा सेट को जब डील करना होता है तो there are many types of data set जिसमें कैटेगोरिकल होता है, न्यूमेरिक होता है और इसी के साथ डेट एंड टाइम का डेटा हो सकता है या something else can also happen in the data set. But feature जो हमारे पास इनकोडिंग होती है ये क्यों ज़रूरी है हमारे लिए सीखना, और जब हम Machine Learning के एल्गोरिथम्स को देख रहे होते हैं तो feature encoding उसके अंदर क्यों बहुत हैवी किस्म का किरदार अदा करती है। सबसे पहली चीज़, जब भी आप feature encoding की बात करते हैं इसका मतलब होता है कि कैटेगोरिकल वेरिएबल्स को इनकोड करना। इनकोड क्या होता है, अब मैं आपको एक बात बताता हूँ। आप मेरे साथ बात कर रहे हैं तो आप या तो मेरे साथ urdu में बात कर सकते हैं या इंग्लिश में बात कर सकते हैं या पंजाबी में कर सकते हैं। I know these three languages. German थोड़ी बहुत आती है लेकिन I am not efficient in that. So आप मुझे बताएं कि जब आप किसी के साथ बात करते हैं तो आप अपनी थॉट प्रोसेस को, बेशक वो आप पंजाबी में सोचें, urdu में सोचें, इंग्लिश में सोचें, आप उस वे में ट्रांसफ़र करते हैं कि अगला बंदा समझ सके। यानी कि मेरे साथ बात करने के लिए या तो आपको इंग्लिश आना ज़रूरी है या आपको urdu या पंजाबी, तीन लैंग्वेजेस आना ज़रूरी हैं जो बेसिक्स हैं। तो अगर आप किसी और ज़ुबान में बात करना चाहते हैं तो मुझे नहीं आएगी। फॉर एग्जांपल अगर somebody is actually learning from us from Tamil Nadu या किसी ऐसी ज़ुबान जो मुझे नहीं आती तो वो क्या करते हैं, उसमें सोच ज़रूर सकते हैं। फॉर एग्जांपल कुछ हमारे पठान दोस्त हैं यहाँ पे, वो अगर पश्तो बोलते हैं तो मुझे नहीं आती पश्तो, या सिंधी बोलते हैं वो मुझे नहीं आती, बलोची बोलते हैं तो मुझे नहीं आती, but they can transfer that thoughts जो उनके माइंड में है वो उस लैंग्वेज में जो मुझे आती हैं। इसी तरीके से जब आप डेटा के ऊपर काम कर रहे होते हैं, कुछ डेटा सेट्स ऐसे होते हैं जो मशीन को समझ नहीं आते। से फॉर एग्जांपल मेरा नाम अम्मार है, मैं लिखता अम्मार हूँ, मेरे पास अम्मार लिखा आता है, बैक एंड पे जो मशीन है उसे कोड्स की फॉर्मेट में देख रही होती है, zero one two three four zero one zero one zero one binary code और उनकी सीक्वेंसेस, तो वो कोडिंग की फॉर्मेट में देख रही होती है। इसीलिए जब हमारे पास कोई भी कैटेगोरिकल वेरिएबल आते हैं हम उनको इनकोड करते हैं। फीचर्स क्या होते हैं? फीचर्स वो वाली चीज़ होती है जो लेबल्स को बनाते हैं, यानी कि वो वाले कॉलम्स जो डिपेंड इंडिपेंडेंट होते हैं, यानी कि उन पे डिपेंड करता है हमारा Machine Learning का टास्क जो हम आने वाले दिनों में देखने वाले हैं, जिसकी बेस पे वो वाई को प्रिडिक्ट कर रहे होते हैं, एक्स की बेस पे वाई को, which I showed you in previous lecture, तो वहाँ पे आपको पता है। अच्छा, अब आपने इनकोड कैसे करना है डेटा को? चलो ठीक है, इनकोडिंग की समझ आ गई कि मशीन के लिए आसानी पैदा होती है, लेकिन आपने इनकोड कैसे करना है और कौन-कौन से तरीकाकार हैं? ज़ाहिर बात है अगर इनकोडिंग करना इतना ज़रूरी है तो कुछ तरीकाकार भी होंगे ना। तो आइए सबसे पहले तो इनकोडिंग के फ़वाइद देखते हैं कि कौन-कौन से हैं, जो मैंने पहले भी आपको बताए हैं, and then also we will see कि ये feature encoding इतनी ज़रूरी क्यों है। तो ये मैं आपके सामने स्क्रीन शेयर करता हूँ, and now we will see feature encoding in in a deep dive. Feature encoding, F E A T U R E N coding.
अच्छा, feature encoding जब आप पढ़ रहे हो तो एक बात ख्याल में रखनी है कि फीचर ओनली जो कैटेगोरिकल हैं उनकी इनकोडिंग होनी है, यानी कि कैटेगरी, जो कैटेगोरिकल वेरिएबल्स हैं कैटेगोरिकल, उन्हीं की feature encoding होती है, ठीक है। जो न्यूमेरिक होते हैं उनका क्या होता है, फीचर स्केलिंग, जो हमने पहले कर लिया हुआ है। न्यूमेरिक की फीचर स्केलिंग होती है इफ वी नीड, जो हमने पिछले लेक्चर में देखा है फीचर स्केलिंग। जो हमारे कैटेगोरिकल होते हैं उनकी हम क्या करते हैं, feature encoding करते हैं, यानी कि कंप्यूटर को आसानी फराहम करने के लिए हम इनकोडिंग और स्केलिंग करते हैं, ठीक है। अब आप अगर गौर करें, हमारे पास कैटेगोरिकल वेरिएबल्स काफ़ी किस्म के होते हैं, जिसके अंदर हमारे पास फॉर एग्जांपल, अम, एक जेंडर या सेक्स का कॉलम होता है जिसके अंदर होता है मेल या फीमेल, ठीक है। फिर हमारे पास एक कॉलम था क्लास का जिसमें first, second and third class थी, ठीक है। तो अब feature encoding क्या है मैं आपको बताता हूँ बड़ी आसान जुबान में। अगर मैं सेक्स के कॉलम को जब इनकोड करूँगा, मेल की जगह पे ज़ीरो आ जाए, फीमेल की जगह पे वन आ जाए, तो ये मेरे पास दो कोड्स आ गए हैं जो इनको रिप्रेजेंट कर रहे हैं। Zero is for male, one is for female. I am just giving an example. So यहाँ पे अगर हम क्लास को इनकोड कर दें तो हमारे पास ज़ीरो, वन और टू, ये हमारे पास तीन क्लासेस आ गई, ज़ीरो, वन एंड टू। सिंपली यही है कि उठा के इनको इंटीजर्स में कन्वर्ट कर देना, इंट्स के अंदर, यानी कि स्ट्रिंग को इंट के अंदर कर देना या कैटेगोरिकल वेरिएबल्स को इंट में कर देना। This is called feature encoding, ठीक है। Feature encoding क्या है, आपने कैटेगोरिकल वेरिएबल्स को उठाना है और उनको इंट में कन्वर्ट कर देना। और इसका आसान तरीका ये होता है कि जब भी आप feature encoding करें, अपने माइंड में रखें कि फीचर इनकोड करने के लिए हमारे पास कितनी किस्म के तरीके हैं, ठीक है। और यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ अब तीन किस्म के तरीके हैं। पहला तरीका है हमारे पास वन हॉट इनकोडिंग, जो मेन तरीके हैं, बहरहाल there are many out there. पहला है वन हॉट इनकोडिंग, दूसरा है हमारा लेबल इनकोडिंग, और तीसरा हमारा होता है ordinal encoding. There are many other encoding techniques as well, लेकिन मैं आपको दो तीन बताऊंगा जो आपके माइंड में बैठ जाए, फिर आहिस्ता आहिस्ता बाकी देखेंगे। अच्छा, जो लेबल इनकोडिंग है ना, वो बेसिकली यही चीज़ है जो मैंने यहाँ पे की है, यानी कि आप एक ही कॉलम में रहते हुए सभी को इनकोड कर देते हैं, ठीक है। जो होता है हमारा वन हॉट इनकोडिंग, ये क्या करता है, ये बेसिकली वन हॉट इनकोडिंग क्या करता है, अगर मेरे पास यहाँ पे सेक्स था और ये था मेल एंड फीमेल, तो इसने क्या करना है, इसने मेल का एक सेपरेट कॉलम बना देना है, फीमेल का सेपरेट कॉलम बना देना है, मेल और फीमेल, ठीक है। अब जहाँ जहाँ पे मेल आ रहा है वहाँ वहाँ पे वन हो जाएगा, अदरवाइज ज़ीरो। यहाँ पे जहाँ जहाँ पे फीमेल आ रहा है वहाँ पे वन हो जाएगा, अदरवाइज ज़ीरो आ जाएगा। सो यूजुअली ये क्या करता है, येस और नो की बेस पे कॉलम बना देता है और एक्स्ट्रा कॉलम के अंदर चीज़ों को मर्ज कर देता है। यानी कि बजाय इसके कि यहाँ पे ये ज़ीरो और वन मेल और फीमेल को शो कर रहे हैं, which is label encoding, one hot encoding के अंदर क्या होता है कि हर एक वैल्यू का सेपरेट कॉलम बनता है। वन मीन्स येस यानी कि ट्रू, यहाँ पे ये फॉल्स, ट्रू और फॉल्स। इसको अगर मैं ट्रू लिखूँ तो गलत नहीं होगा। सो ट्रू एंड फॉल्स की बेस पे उनको बुलियन ऑपरेटर्स के अंदर कन्वर्ट कर देता है ताकि आपके लिए आसानी पैदा हो। तो मैं यहाँ पे ट्रू लिख देता हूँ, यहाँ पे फॉल्स। सो इस तरीके से आपका वन हॉट इनकोडिंग चलता है, ठीक है। और, अ, यहाँ पे ऑर्डिनल इनकोडिंग क्या होता है, ये मीनिंगफुल ऑर्डर्स के अंदर कन्वर्ट कर देता है। ऑर्डर्स अगर फर्स्ट सेकंड थर्ड है तो ज़ीरो वन टू के अंदर करेगा, ऐसे पता होगा कि फर्स्ट सेकंड थर्ड क्या है, यानी कि मीनिंगफुल ऑर्डर्स बन जाएंगे, meaningful orders, simple is that. और ये हम क्यों करते हैं इनकोडिंग, क्योंकि ज़म-, जो मशीन है वो आसानी से डेटा समझ सके, एफिशिएंट हो, फास्ट हो, लेस रिसोर्सेज यूज़ हो, और क्योंकि हमारा सारे का सारा काम जो होता है वो मैथमेटिकल इक्वेशंस का होता है, जब हम Machine Learning पे बात करते हैं तो मैथमेटिक्स के अंदर ही अगर बात की जाए वो ज़्यादा ज़रूरी है। एक इसकी और बड़ी एग्जांपल ये होती है, मैं अभी आपको एक मिसाल देता हूँ। नंबर्स हर ज़ुबान में सेम होते हैं। से फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे ज़ीरो वन टू लिखता हूँ। ज़ीरो से मुराद है मेरा पहला लेबल जिसका नाम था जीन्स, दूसरा था हमारे पास शर्ट, तीसरा मेरे पास एक ही चीज़ के अंदर वैल्यू थी शूज़, ठीक है। अब मुझे बताएं कि ये कॉलम था हमारा इस तरीके से जिसको ज़ीरो वन टू में किया गया। ज़ीरो वन टू क्यों ज़रूरी है? क्योंकि ये मैथमेटिक्स सभी के लिए सेम है। अब मैं जीन्स है ये इंग्लिश में लिखा हुआ तो क्यों हम बाइस्ड हों इंग्लिश की तरफ? मैं चाहता हूँ कि यार ये urdu में हो तो मैं इसको जीन्स लिखूँगा, शाह के लिखूँगा शर्ट, इसको लिखूँगा जूते। तो ये एक कॉलम वैसा वही कॉलम है लेकिन डिफरेंट मतलब है। सेम चीज़ चाइनीज़ के अंदर कुछ और होगी, ठीक है, मुझे लिखने नहीं आते, I am just writing down something ताकि आपको पता चले। फिर वही चीज़ अमेरिकन इंग्लिश के अंदर और होगी, यानी कि इसको बोलते हैं ट्राउज़र, इसको बोलते हैं T shirt for example, I am just giving examples. और यहाँ पे शूज़ बोलते हैं, वो कहते हैं कि एंकल बूट। तो शूज़ के अंदर भी किस्में हैं, हील्स वाले हैं, एंकल बूट हैं, कौन से हैं। तो बेहतर ये नहीं है कि जिस किस्म के भी शूज़ हैं उनको आप टू कह दो तो वो ज़्यादा बेहतर है। शर्ट किसी भी किस्म की है, किसी ज़ुबान में भी जो बोला जाता है उसे वन कह दो। इसी तरीके से जीन्स को ट्राउज़र कह दो। तो इस तरीके से हमें इनकोडिंग करके यूनिवर्सल लैंग्वेज के अंदर चीज़ें समझ आने लग जाती हैं, which are not easy to understand if we are not coding anything.
तो ये जो होता है काम, ये इनकोडिंग का, feature encoding का, वो बहुत ज़रूरी होता है और Machine Learning के लिए भी ज़रूरी है और हमारे अपने कामों के लिए भी ज़रूरी है। और यही बात है, अक्सर औक़ात जब Machine Learning के अंदर हम इनकोडिंग कर रहे होते हैं, लोगों को ये नहीं पता होता कि किस मेथड के साथ इनकोडिंग करनी है और कौन सा मेथड सबसे बेस्ट है। इसीलिए तो हम यहाँ पे बैठे हुए हैं ना, आपको बताने के लिए कि इनकोडिंग करने के लिए आपको काफ़ी चीज़ों का जो है वो ख्याल रखना पड़ता है और वह सारी की सारी चीज़ें अभी आपके सामने मैं लेके आता हूँ। यहाँ से मैं स्क्रीन शो करता हूँ। अब हम इसको कोडिंग के अंदर देखते हैं। तो फीचर स्केलिंग मैंने इसका नाम दिया था, लेकिन मैं इसको रीनेम करके, सॉरी, इसको रीनेम करके फीचर स्केलिंग एंड इनकोडिंग, तो मैं यहाँ पे दूसरी नोटबुक बनाता हूँ feature encoding की, zero two feature encoding dot I P Y N B. तो ये मेरे पास feature encoding की नोटबुक बन गई। मैं थोड़ा सा जूम इन करता हूँ ताकि आपको नज़र आए feature encoding, ठीक है जी। तो ये हमारे पास feature encoding की नई नोटबुक बन गई। Now we will do some kind of coding here और इसको बारी बारी देखेंगे ये किस तरीके से हमारे पास इनकोडिंग होती है। सबसे पहले चीज़ तो मैं लेके आऊँगा वन हॉट इनकोडिंग, ठीक है, और नहीं sorry, yes one hot encoding कर लेते हैं, बाकी फिर बाद में करते हैं आहिस्ता आहिस्ता। So the first one is one hot encoding, ठीक है, इसमें कॉलम अलहदा बनेंगे। तो मैं सिंपली आपको डायरेक्टली इसका कोड दिखाता हूँ ताकि आपको समझ आ जाए, and then we will see. मैं पांडास ई डी ए वाला कर्नल लेता हूँ। हमने डेटा लिया और कलर्स के नाम दिए हमने रेड, ग्रीन, ब्लू एंड फिर बाद में रेड, ठीक है, जस्ट टू सी के कोड से ही आते हैं कि नहीं आते। डेटा फ्रेम को हमने कह दिया P D data frame, one hot encoding की, और इसके लिए बेस्ट वे ये होता है कि पांडास की लाइब्रेरी को गेट डमीज के साथ यूज़ करें और इसको आप चेक कर सकते हैं कि आपका डेटा किस तरीके से काम कर रहा है। एक तो ये तरीकाकार है। दूसरा तरीकाकार ये होता है कि आप सेम डेटा सेट के अंदर ही काम कर लें, but here we will actually say two data sets are there, तो हम दोनों को देखते हैं। मैं यहाँ पे इसको प्रिंट डी एफ वो भी कर देता हूँ ताकि मेरे पास दोनों प्रिंट हो जाएं। अगर आप चेक करें यहाँ पे हमारे पास पहला डेटा सेट है, यहाँ पे red, green, blue and red है, और जैसे हमने इसको वन हॉट इनकोड किया, कलर ब्लू हमारे पास आ गया, यानी कि कलर ये था, अंडरस्कोर उसकी वैल्यू ब्लू, और यहाँ पे जहाँ पे ट्रू होगा वो यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। एंड सिमिलर थिंग, एक मिनट, आपको स्क्रीन नज़र आ रही है कि नहीं आ रही? जस्ट मिनट, एक मिनट, मेरे ख्याल से स्क्रीन का इशू है, मैं दोबारा से स्क्रीन को शेयर, शेयर करता हूँ और फिर देखते हैं कि जो कोड मैंने आपको दिया है वो कैसे काम कर रहा है। मेरे पास भी इसका इशू क्यों आ रहा है, let me see, window capture है। Now it's working fine, I will do it again. One hot encoding हमने की है। ये मेरे पास डेटा सेट है जिसके ऊपर हम काम कर रहे हैं। तो इंपोर्ट पांडाज एज पीडी मैंने कर लिया, कलर्स के मैंने नाम दे दिए यहाँ पे, red colour, green colour, blue colour और फिर रेड कलर। तो ये हमने डेटा सेट बना लिया। इसके बाद एक और डेटा सेट बनाया जिससे हमने क्या किया, गेट डमीज की कमांड यूज़ की, which can actually show you, uh, कि आपके पास किस तरीके से डेटा जो है वो काम कर रहा है, ठीक है। सो यहाँ पे अगर आप गौर करें तो हमारे पास कुछ इस तरीके से फिर डेटा आ जाएगा। तो ये हमारा पहला विदाउट एनी कोडिंग डेटा था और यहाँ पे अगर चेक करें तो ये वन हॉट इनकोडिंग हो गया, यानी कि जहाँ पे, अ, हमारे पास ट्रू है वहाँ पे ट्रू लिखा आ जाएगा, ये बुलियन इनकोडिंग बेसिकली इसके अंदर आ जाती है, और जहाँ पे फॉल्स है वो फॉल्स आ जाएगा। तो हमारे एक की बजाय तीन कॉलम बन गए। सो ये तरीकाकार होता है हमारा वन हॉट इनकोडिंग का। दूसरा जो हमारा तरीकाकार है that is called label encoding. और लेबल इनकोडिंग क्या होती है, बेसिकली आप क्या करते हैं, आप पूरे के पूरे डेटा को इनकोड करते हैं यूजिंग साइकिट लर्न या अदर लाइब्रेरीज। तो मैं यहाँ पे साइकिट लर्न को यूज़ करूँगा। सिंपली यहाँ पे हमने क्या किया है, लेबल इनकोडर हमने प्री प्रोसेसिंग से लिया है, जैसे हमने स्केलर लिया था, तो ये कोड हमारा साइकिट लर्न लाइब्रेरी से आएगा। हम सैम्पल डेटा लेते हैं, कोई भी हमारा डेटा से, फॉर एग्जांपल ये हमारा डेटा है, एनिमल्स के नाम है dog, cat, bird and then again dog. फिर मैं यहाँ पे बर्ड लिख देता हूँ just to have an idea कि हमारे पास दो दो नाम भी आ रहे हैं। तो यहाँ पे हम पहले प्रिंट करते हैं अपना डीएफ और उसके बाद हम लेबल इनकोड करते हैं। यहाँ पे ये लेबल इनकोडिंग होगी, फिर हमारा डीएफ जो है एनिमल इनकोडेड वो उसके अंदर प्रिंट होके आ जाएगा। सो लेट्स सी, इसको मैं रन करता हूँ और अगर आप गौर करें ये हमारा पहला सादा डेटा सेट था, ठीक है, जो हमने यहाँ तक प्रिंट किया ये कोड। फिर बाद में ये जो हमारा कोड है लेबल इनकोडर को हमने यहाँ पे इंपोर्ट किया और यहाँ पे फिट ट्रांसफॉर्म कर दिया। जैसे हमने स्केलर को किया था वैसे ही यहाँ पे इनकोडर को करेंगे। तो स्केलर होता है हमारा न्यूमेरिक डेटा के लिए और इनकोडर होता है हमारा कैटेगोरिकल डेटा के लिए। तो आप चेक करें जहाँ पे डॉग है वहाँ पे टू आ गया, चेक करें डॉग टू है, बर्ड हमारे पास ज़ीरो था तो यहाँ पे भी ज़ीरो, कैट हमारे पास वन है। तो बेसिकली इन इनकोडेड डेटा एक ही कॉलम के अंदर आ गया जो मैंने आपको बताया था। इसके बाद आता है हमारा ऑर्डिनल इनकोडिंग, तीसरा मेथड जो है।
और ऑर्डिनल इनकोडिंग के अंदर अगर आप गौर करें तो हमारे पास इस तरीके से ऑर्डिनल इनकोडर आ गया। मैं यहाँ पे अगेन प्रिंट डी एफ लिखता हूँ बिफोर, और फिर ये है हमारे पास ऑर्डिनल इनकोडिंग का। सो हम क्या कर रहे हैं, अगर आप गौर करें तो हमने यहाँ पे एक डेटा बनाया, फिर हमने इनकोडर जो है वो इंपोर्ट कर लिया ऑर्डिनल इनकोडर, ठीक है, बजाय इसके कि हम, अ, लेबल या स्टैंडर्ड स्केलर या कोई और इनकोडर करें या स्केलर करें, हमने ऑर्डिनल इनकोडर कर लिया। And then here you can see कि ऑर्डिनल इनकोडर को हमने डिफाइन किया कैसे, कैटेगरीज की हमने बता दिया कि ऑर्डर क्या है, पहला, दूसरा, तीसरा, स्मॉल, मीडियम, लार्ज, ठीक है। तो ये क्या करेगा, उस ऑर्डर को देखता हुआ इनकोड करेगा, ठीक है। और अगर हम इसको फिर बाद में इनकोड करें, नाउ यू कैन सी कि यहाँ पे ऑर्डर रिटेन है। जैसा हमारा ऑर्डिनल वेरिएबल्स होते हैं, ऑर्डिनल कैटेगरिकल वेरिएबल्स, ये उनके लिए यूज़ होता है। तो मैं इसको रन करता हूँ। अब आप गौर करेंगे स्मॉल, मीडियम, लार्ज, मीडियम था, स्मॉल, मीडियम, लार्ज, मीडियम है, तो ये स्मॉल का ज़ीरो होगा, मीडियम का वन, लार्ज का टू, फिर मीडियम का वन। क्यों? क्योंकि हमने यहाँ पे बताया हुआ था। So if you define the order तो आपका ज़ीरो वन टू उस ऑर्डर से आएगा। यहाँ पे हमने डिफाइन नहीं किया तो आपने देखा होगा डॉग पहले आ गया, कैट बाद में आई, लेकिन उसका ज़ीरो वन टू इस तरीके से रेंज चल रही है बेस्ड ऑन अल्फ़ाबेटिक ऑर्डर। तो यहाँ पे जो लेबल इनकोडर होता है इसमें अल्फ़ाबेटिक ऑर्डर चलता है, यानी कि बर्ड पहले है तो इसका ज़ीरो, कैट यानी कि सी से स्टार्ट हो रहा है इसका वन, और इसी तरह डॉग हमारे पास आ रहा है तो इसका डी से स्टार्ट हो रहा है तो इसका टू है। तो ये अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर के अंदर है और ये हम कैटेगोरिकल ऑर्डर्स खुद से डिफाइन करके उसको बता रहे हैं। And this is how you can encode the data. इसके अलावा भी काफ़ी तरीके इनकोडिंग के आप वो भी यूज़ कर सकते हैं, but I would highly recommend के जो, जो तरीके मैंने यहाँ पे आपको बताए आप इनको यूटिलाइज़ करें, जो डेटा है इसको भी इस्तेमाल करें और डिफरेंट किस्म की असाइनमेंट जो हैं, डिफरेंट किस्म के इनकोडर उसे यूज़ करें। आपको ये जो, अ, नोटबुक्स हैं ये अभी अपलोड हो जाएंगी और आपको ये मिल जाएंगी ऑन गिटहब प्रोफाइल। गिटहब प्रोफाइल कहाँ पे है मैं आपको अभी दिखा देता हूँ ताकि आपके सामने वो भी क्लियर हो जाए, क्योंकि सारी की सारी चीज़ें हम अपलोड कर रहे हैं गिटहब के ऊपर। तो अगर आप गिटहब पे जाएं, गिटहब और गिटहब डॉट कॉम पे जाने के बाद it will be little bit slower but be with me, आप अम्मार तुफैल लिखेंगे जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया, तो वहाँ पे मैंने गिटहब का लिंक भी दिया हुआ है, वहाँ पे क्लिक करें। क्लिक करने के बाद रेपोजिटरी में चले जाएं। रेपोजिटरी में 6 month of Python for data science mentorship program है, AI भी है इसके अंदर बाय द वे। तो ये मैंने अपडेट किया, आपको यहाँ पे कंटेंट मिल जाएगा, सारा का सारा प्रोसीजर मिल जाएगा अगर कोई रजिस्टर करवाना चाहता है, कहाँ पे पूरा कोर्स पड़ा हुआ है। एंड देन यहाँ पे आपके पास एक तीसरा फोल्डर आ जाएगा जिसके अंदर जीरो थ्री अंडरस्कोर जो हमारा ये वाला फोल्डर है ये अभी आ जाएगा फीचर स्केलिंग का, ठीक है। तो ये जब फीचर स्केलिंग का भी आएगा तो आपको नोटबुक सारी की सारी यहीं पे मिल जाएंगी। सेकेंडली आपको सारा का सारा जो हमारा कोर्स है वो फॉलोइंग वेबसाइट पे पड़ा हुआ है, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, इसको ओपन करते हैं, तो सारे का सारा कोर्स हम रोज़ाना की बेसिस पे यहाँ पे अपलोड कर रहे हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट यही है कि आप इस पे जाएं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया हुआ है, और यहाँ पे जाने के बाद आप इस कोर्स को पूरे के पूरे को व्यू कर सकते हैं। 26 तक आ गया, 27 का अभी मैं अपलोड करके फिर सोऊंगा। So this is how you can work, और आप हमारे पूरे के पूरे कोर्स को एंजॉय कर सकते हैं। यहाँ तक हमारी डेटा Preprocessing आज तक ख़त्म हुई है। कल से इंशाल्लाह हम नमपाई करने वाले हैं।